जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं मध्यप्रदेश वनरक्षक और जेल प्रहरी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 14, जिसमें current affair, GK GS, MP GK और साइंस के क्वेश्चन हम लेकर आए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होंगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे तो यहां पर आप लोगों की स्क्रीन पर है, वर्तमान में भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है। तो देखिए जीके जीएस से क्वेश्चन है, बताना है आपको कि वर्तमान में भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें समान नागरिक संहिता लागू है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, गोवा। वर्तमान में भारत के गोवा राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है। गोवा भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है। यह क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है, जिसकी राजधानी है पणजी और सीएम है प्रमोद सावंत। गोवा के गवर्नर हैं पीएस श्रीधरन पिल्लई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, एमपीसी द्वारा सौरमंडल में स्थित किस ग्रह के आसपास 12 नए उपग्रहों की खोज की घोषणा की गई है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर, जल्दी बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, बृहस्पति। एमपीसी द्वारा सौरमंडल में स्थित बृहस्पति ग्रह के आसपास 12 नए उपग्रहों की खोज की गई घोषणा की गई है। बृहस्पति की बात की जाए तो यह सूर्य से पांचवा ग्रह और सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। बृहस्पति जोवियन ग्रहों का पहला सदस्य है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, बाजीराव प्रथम के पुत्र पेशवा खालिस्तान के अधीन मराठा साम्राज्य 1760 तक अपनी सबसे बड़ी क्षेत्रीय सीमा तक पहुंच गया था। तो आप लोगों से पूछा गया है बाजीराव प्रथम के पुत्र किस पेशवा के अधीन मराठा साम्राज्य 1760 तक अपनी सबसे बड़ी क्षेत्रीय सीमा तक पहुंच गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वह होगा आपका ऑप्शन नंबर चार, बालाजी बाजीराव। बाजीराव प्रथम के पुत्र पेशवा बालाजी बाजीराव के अधीन मराठा साम्राज्य 1760 तक अपनी सबसे बड़ी क्षेत्रीय सीमा तक पहुंच गया था। बालाजी बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता था। तो अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि किस पेशवा को नाना साहब के नाम से जाना जाता था, तो आपका आंसर होगा बालाजी बाजीराव को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश के वर्तमान गृह मंत्री हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है कि वर्तमान गृह मंत्री कौन है मध्य प्रदेश के। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, नरोत्तम मिश्रा जो है यह वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य के गृह मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, किस संशोधन में यह प्रावधान जोड़ा गया है कि प्रधानमंत्री सहित मंत्रिमंडल के सदस्यों की कुल संख्या लोकसभा के सदस्यों की संख्या के 15% से अधिक नहीं होना चाहिए। तो आप लोगों से पूछा गया है कि मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री को मिलाकर जितने भी सदस्य हों उनकी संख्या जो है लोकसभा की संख्या से 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए, ऐसा किस संविधान संशोधन में प्रावधान किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर, जल्दी बताएंगे राइट आंसर, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, इक्यावनवां संविधान संशोधन 2003 में यह प्रावधान किया गया है कि प्रधानमंत्री सहित मंत्रिमंडल की जो कुल जनसंख्या है, कुल संख्या जो होगी वह लोकसभा सदस्यों की संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। लोकसभा सीटों की अधिकतम संख्या की अगर बात की जाए तो 550 हो सकती हैं, जिनमें से वर्तमान में 543 सीटों पर निर्वाचित सदस्य और दो सीटों पर राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो इंडियंस की नियुक्ति की गई है। मतलब वर्तमान में 545 सीटों पर सदस्य नियुक्त हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा जा रहा है वह कर क्या कहलाता है जो निम्न आय वालों की तुलना में उच्च आय वालों से आय का अधिक हिस्सा एकत्र करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, बढ़ा हुआ कर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है कोणार्क का शानदार सूर्य मंदिर किस सदी में बनाया गया था? आप लोगों से पूछा गया है कोणार्क का जो मंदिर है यह कब बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होने वाला दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, तेरहवीं सदी में। कणांक कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है यह तेरहवीं सदी में गंगा वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। कोणार्क मंदिर की जो छवि है आप दस रुपए के नोट पर भी देख सकते हैं। वर्तमान में जो नया दस रुपए का नोट है उस पर कोणार्क मंदिर की छवि चित्रित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है जहांगीर के दरबार में थॉमस रो किस वर्ष आया था? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और राइट आंसर आप लोगों को बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, 1615 में। जहांगीर के दरबार में सर थॉमस रो जो है यह 1615 में आया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है नाबार्ड का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया कि नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह होगा आप लोगों का option number three, National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD का फुल फॉर्म होता है। नाबार्ड की स्थापना जो है 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। अभी आपके जो पटवारी एग्जाम हुआ था 2023 में, इसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, तो वहां पर सन पूछा गया था, राइट आंसर था वर्ष उन्नीस सौ बयासी में नाबार्ड की स्थापना हुई थी। तो नाबार्ड से क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं, आपको अच्छे से याद रखना है। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। नाबार्ड के वर्तमान अध्यक्ष श्री साजी केबी हैं। इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। और नाबार्ड की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, यह क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया था, जिसका आंसर था रंजना कुमार जो है यह नाबार्ड की पहली महिला अध्यक्ष थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया आरबीआई अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में।
आरबीआई की स्थापना जो है यह 1 अप्रैल 1935 को हुई थी और यह भारत का केंद्रीय बैंक है जिसे बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। इसका मुख्यालय मुंबई में है और वर्तमान में इसके गवर्नर जो हैं शक्तिकांत दास हैं, जो कि 25वें नंबर के आरबीआई के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, कहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है? राइट आंसर आपको बताना है कि एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना कहाँ खोला गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत किसने की? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, लॉर्ड कैनिंग ने। बजट आता है तो वही की बात की जा रही है कि भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत किसने की थी, तो आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग ने। और लॉर्ड कैनिंग जो है यह भारत का प्रथम वायसराय भी था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। ये दोनों क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत का प्रथम वायसराय कौन था, तो आपका आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग। और यदि पूछा जाए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, तब भी आपका आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आप लोग MP FOREST और जेल प्रहरी एग्जाम की अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर करना चाहते हैं तो आप हाल ही में कंडक्ट कराई गई एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2022, MP abkari exam 2023 और MP पटवारी एग्जाम 2023 के पेपर जो हैं, जो सभी शिफ्टों के पेपर जो हैं इन्हें जरूर लगाएं, क्योंकि यहाँ से जीके जीएस करंट अफेयर आपके और साथ ही मैथ्स रीजनिंग के क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा लेवल के पूछे गए थे, जो कि आपको फॉरेस्ट एग्जाम में काम आएंगे। फॉरेस्ट एग्जाम में आपको यहाँ से जीके, मैथ्स और साथ ही साथ पटवारी एग्जाम में पूछी गई इंग्लिश, हिंदी, यह काफ़ी काम आने वाली है, तो आप इन्हें जरूर लगाएं। यदि आप लोग पटवारी एग्जाम की शिफ्ट वाइज सभी शिफ्टों की पीडीएफ फाइल के साथ साथ अगर आप चाहें कि subject wise PDF file download करना चाहते हैं, जैसे हिंदी की सभी सत्तर शिफ्टों की पीडीएफ फाइल, मैथ्स की सभी सत्तर शिफ्टों की पीडीएफ फाइल, इंग्लिश की सभी सत्तर शिफ्टों की पीडीएफ फाइल, जीके जीएस की सभी सत्तर शिफ्टों की पीडीएफ फाइल, तो इस प्रकार आप शिफ्ट वाइज भी पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी की लिंक दी है, आप वहां से जरूर डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो आप इस नंबर पर जो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, इस नंबर पर व्हाट्सअप कर कर भी आप हमसे आप पीडीएफ आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले फॉरेस्ट और जेल प्रहरी एग्जाम में आपका भी सिलेक्शन हो पाएगा। तो यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, निम्न में से कौन सी योग्यता एक महान्यायवादी के लिए अनिवार्य नहीं है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया कि इनमें से कौन सी योग्यता एक महान्यायवादी के लिए अनिवार्य नहीं है। तो देखिए चार ऑप्शन के अनुसार आप लोगों को इसका राइट आंसर बताना है कि इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह क्या होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ना वह होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उसकी न्यूनतम आयु 35 वर्ष होना चाहिए। यह नियम जो है महान्यायवादी पे लागू नहीं होता है। महान्यायवादी की बात की जाए तो यह भारत का नागरिक होना चाहिए और सर्वोच्च न्यायालय के जो हाई चीफ जस्टिस होते हैं उनके पद के लिए जो भी शर्तें होती हैं वही सभी महान्यायवादी के पद के लिए भी शर्तें होती हैं। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। महान्यायवादी सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, मंगल पांडे ने किस अंग्रेज अधिकारी की हत्या की थी? देखिए यहाँ पर यह पूछा गया है कि मंगल पांडे जी ने किस अंग्रेज अधिकारी की हत्या की थी। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, लेफ्टिनेंट बॉक की हत्या की थी मंगल पांडे जी ने। मंगल पांडे जो हैं यह अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम शहीद जवान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, यदि किसी निकृष्ट वस्तु की कीमत घट जाती है तो उसकी मांग पर क्या प्रभाव पड़ता है, आपको यह बताना है। दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर चुनना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, गिरती है। यदि किसी निकृष्ट वस्तु की कीमत घट जाती है तो उसकी मांग गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला जोरा सेलाना, देखिए यहाँ पर ये सेलाना शब्द एक साथ है, जोरा सेलाना और पिपलोदा के पूर्व रियासतों के क्षेत्रों को शामिल करता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, रतलाम। वर्तमान समय में मध्य प्रदेश का जो रतलाम जिला है यह जोरा सैलाना और पिपलोदा के पूर्व रियासतों के क्षेत्रों को अपने में शामिल करता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, जजिया कर को किस मुगल बादशाह ने समाप्त किया था? राइट आंसर आप लोगों को बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह होगा आपका ऑप्शन नंबर चार, अकबर ने। जजिया कर को सर्वप्रथम यहाँ पर किसके मुगल बादशाह के द्वारा समाप्त किया गया था? तो आंसर होगा अकबर के द्वारा समाप्त किया गया था। जजिया कर एक धार्मिक कर था और यहाँ से एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि ब्राह्मणों पर सर्वप्रथम जजिया कर लगाने वाला शासक कौन था? तो आपका आंसर होगा फिरोज शाह तुगलक जो है यह ब्राह्मणों पर सर्वप्रथम जजिया कर लगाने वाला शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, सांझा के पारंपरिक लोकगीत किसके द्वारा गाए जाते हैं? तो राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होने वाला वह आपका ऑप्शन नंबर थ्री, युवा लड़कियों के द्वारा। सांझा के पारंपरिक लोकगीत जो है यह युवा लड़कियों के द्वारा गाए जाते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, भारत में आपात स्थिति किसके द्वारा लागू की जाती है? तो भारत में आपातकालीन स्थिति कौन लगा सकता है, आप लोगों से ये पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वह होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, राष्ट्रपति। भारत में आपातकाल की जो घोषणा है यह राष्ट्रपति के द्वारा की जा सकती है। राष्ट्रीय आपातकाल की बात की जाए तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगा सकते हैं जब भारत पर बाहरी आक्रमण या कोई सशस्त्र विद्रोह या भारत के किसी हिस्से में कोई युद्ध होता है तो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, एसबीआई की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? चार ऑप्शन आपको दिए गए। पूछा गया है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की वर्तमान अध्यक्ष कौन है, चेयरमैन कौन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा आप लोगों का option number second, Arundhati Bhattacharya जो ये हैं यह वर्तमान में एसबीआई के अध्यक्ष हैं और एसबीआई के अध्यक्ष हैं और यह पहली महिला अध्यक्ष हैं, मतलब एसबीआई की, यह भी आपको याद रखना है। साथ एक चीज और याद रखेंगे कि एसबीआई की स्थापना कब हुई थी, तो आपका आंसर होगा एक जुलाई 1955 को एसबीआई की स्थापना हुई थी। और एसबीआई जो है यह सार्वजनिक क्षेत्र का भारत का सबसे बड़ा बैंक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है मानव शरीर में, अब साइंस के क्वेश्चन हमारे स्टार्ट हो गए हैं तो साइंस के क्वेश्चन आप देखेंगे। मानव शरीर में पाचन तंत्र का कौन सा अंग सबसे लंबा होता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए, पूछा गया कि पाचन तंत्र का कौन सा भाग सबसे लंबा होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, छोटी आंत। मानव शरीर की जो छोटी आंत होती है यह पाचन तंत्र का सबसे लंबा भाग होती है। छोटी आंत में पाचन पूर्ण होता है। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि पाचन का पूर्ण पूर्ण रूप से कहां पर होता है तो इसका आंसर होगा छोटी आंत में होता है। और पोषक तत्वों का अवशोषण भी छोटी आंत से ही होता है। और छोटी आंत की जो लंबाई है यह 18 फीट होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है कौन सा कोयला कोक उत्पादन का प्राथमिक स्रोत है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सा कोयला है जो कोक उत्पादन का प्राथमिक स्रोत है। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, बिटुमिनस कोयला जो होता है यह कोक उत्पादन का प्राथमिक स्रोत होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि कोयले की सबसे अच्छी गुणवत्ता कौन कौन सा कोयला होती है तो आपका आंसर होगा एंथ्रेसाइट। सबसे अच्छी क्वालिटी का जो कोयला होता है वह कौन सा होता है? एंथ्रेसाइट कोयला होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है किस देश में अम्लीय वर्षा सर्वाधिक होती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया किस देश में अम्लीय वर्षा सर्वाधिक होती है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, संयुक्त राज्य अमेरिका में अम्लीय वर्षा सर्वाधिक होती है। जब वर्षा के साथ सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड मिलकर गिरते हैं बूंदों के रूप में तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है, जो वनस्पति और जीवों की त्वचा के लिए हानिकारक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है क्षेत्रफल के आधार पर किस संघ शासित राज्य में सबसे ज्यादा वनावरण पाया गया? तो आपसे पूछा गया किस यूनियन टेरिटरी में सबसे ज्यादा वन आच्छादन पाया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का option number second, Andaman Nicobar. क्षेत्रफल के आधार पर सबसे ज्यादा वन आच्छादन जो है यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर पाया जाता है तथा राज्यों की श्रेणी में सर्वाधिक वन आच्छादन जो है वह मध्य प्रदेश राज्य में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है वायुमंडलीय प्रदूषण पर शोध में लाइकेन आवश्यक है क्यों? तो आपसे पूछा गया है कि वायुमंडलीय प्रदूषण पर जो शोध किया जाता है उसमें लाइकेन का उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, SO2 जैसे दूसरों के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होते हैं। जो लाइकेन होते हैं यह SO2 अर्थात सल्फर डाइऑक्साइड जैसे दूसरे और जो भी हानिकारक पदार्थ होते हैं उनके प्रति अत्यधिक संवेदनशील होते हैं। और लाइकेन का उपयोग नदियों के पानी की शुद्धता अर्थात बीओडी जांच के लिए भी किया जाता है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि बीओडी जांच के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो लाइकेन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा जैविक प्रदूषक का स्रोत है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, बैक्टीरिया जो है यह जैविक प्रदूषक का स्रोत है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है मथुरा की तेल परिष्करणशाला और उसमें शक्ति संयंत्रों के कारण आगरा के ताजमहल को खतरा हो गया है। ताज को कोई संभावित क्षति पहुंचने का मुख्य वैज्ञानिक कारण क्या है, आप लोगों से ये पूछा जा रहा है। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए और राइट आंसर आप लोगों को बताना है।
कि ताजमहल जो है इसे क्षति पहुंच रही है, उसका जो संगमरमर है वह धीरे धीरे पीला हो रहा है, तो वह किस वजह से हो रहा है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, अम्ल वर्षा के कारण। ठीक है, देखिए जब यह मथुरा की तेल परिष्करणशाला है, दिखती बात है, यहाँ से क्या निकलती है, SO2 निकलती है। SO2 sulphur dioxide और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो होते हैं, यह जब वर्षा के बूंदों के साथ मिलकर गिरते हैं तो इसे क्या कहा जाता है, अम्ल वर्षा। और अम्ल वर्षा जो है यह वनस्पति जीवों के लिए हानिकारक होती है और इसी के कारण ये जो आपका ताजमहल है ना, इस ताजमहल पर जब ये वर्षा होती है तो जिस वजह से ये क्या हो रहा है, इसका जो ताजमहल है इसमें कैसा हो रहा है, यह पीलापन आ रहा है। क्या हो रहा है, पीलापन आ रहा है, इसकी सफेदी कम हो रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन धुआं नहीं उत्सर्जित करता है? राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, प्राकृतिक गैस जो है यह धुआं नहीं उत्सर्जित करती है और ना ही कोई अवशेष छोड़ती है। यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से कौन सा प्रदूषक कार के निकास से नहीं आता है? तो आपसे पूछा गया कि कार के धुएं में इनमें से कौन सा प्रदूषक नहीं होता है। राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर होगा दोस्तों आपका option number second, fly ash जो है यह कार के निकास से नहीं आता। इसके अतिरिक्त सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, सीसा अर्थात लेड, यह सभी क्या होते हैं, कार के धुएं में पाए जाते हैं जो कि वायु प्रदूषण के कारण बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है केले के पौधे का गुच्छेदार एक कैसा रोग है? तो इसका जो राइट आंसर है वह एक वायरस के कारण होने वाला रोग है या एक विषाणु रोग है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों ये आज के हमारे टॉप थर्टी क्वेश्चन थे जो कि हम आप लोगों के लिए लेकर आए थे। यहाँ पर हमने आप लोगों के लिए क्विज भी रखी जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है मध्य प्रदेश में एल्केलाइड कारखाना कहाँ स्थित है? इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।